एक धोबी था उसके पास एक गदा था वो काफे दुष्ट पुष्ट था चार चार गदो का खाना वो अकेला खाता था पर काम एक भी गदे का बिल्कुल नहीं करता था दिन बर सर्फ आराम करना और सोते रहना इतना एक ही काम इस गदे को मालूम था इसी कारण धुबी इस गदे पर काफे गुस्सा होता था उसकी वो काफे पिटाई करता था काम नहीं करता क्या? आलसी है, सिर्फ प्रेंक चे रहता है खा, मार खा, मार खा, मार खा अरे गदे, दूसरे गदे को देख, कितना काम करते है नहीं तो तू, शी दोबी ने इस गदे को सुधारने के लिए काफी उपाई करे परन्तो गदा सुधारने का नाम ही नहीं लेता था आखिर में दोबी ने गुस्से से इस गदे को बेच कर दूसरा गदा करीदने का निर्ना लिया और दूसरी हे दिन गदा बेचना है ऐसा बोड़ वहां लगा लिया तक टाक गदा बेचना है अरे वाँ गडू धोबी ने गधे को बेचने का निर्ना लिया है शायर चलो देखते अच्छा निकला तो खरीद लेते गडू अरे ओ गडू इस वक्त कौन आया होगा क्या रहे क्या देगो बेच रहे हो ना मतलब इस बोल्ट पर लिखा है इसलिए पूछ लिया अच्छा अच्छा फिर मैं खरीद लूँ क्या अरे खरीदो ना दो ना पर गडू मेरी एक शर्त है यह मतलब यह शर्त तुम्हें मन्जूर हो तो मैं तुम्हारे गधिये को खरीद सकता हूँ अरे बता दो ना मतलब बात यह है सबसे पहले तुम्हारा गधा मेरे गधों के साथ रखूँगा उसका बात खरीदना है या नहीं वो तै करूँगा ठीक है ले जा फिर कुम्भार में उस नए गधे को अपने पुराने गधे के साथ रख दिया और वो उस घदे को ध्यान से परकले लगा नमस्कार दोस्त मस्कार नमस्कार केसे हो अच्छे हो ना मजे मैं हूँ पर तुम नए दिख रहे हो कहां के हो तुम मैं ना किसी गाव का हूँ इतने दिन धोबी के पास था धोबी के पास फिर दिखाई ने दिये कभी नदी किनारे के से दिखू ना मैं घर में ही रहता था ना अच्छा अच्छा फिर घर में क्या काम करते थे तुम काम आम का अपना कभी ठमता ही नहीं पर पेट खाने का और अराम करने का यही मेरा जहता काम ऐसे रहते थे तुम फिर मालिक तुम्हें कुछ नहीं कहता था बोलता नहीं था अरे बोलता था बड़ी पिटाई करता था बहुत धूर था और फिर भी तुम काम नहीं करते थे मालिक क्या पीटते पीटते ठक जाता और फिर ठक कर निकल जाता फिर क्या अपना ही राज क्या ऐसा क्या देखो मैं तुम्हें स्वष्ट करता हूं हमारी दोस्ती कभी नहीं होगी जो हमें खाना देता है हमसे प्यार करता है उसी मालिक को काम न करके काम चोर बन के तकलीफ देना मुझे मंजूर नहीं है इसके बाद तुम मुझसे बाद नहीं करना ठीक है मुझे क्या इस आलसी घदे की दोस्ती किसी भी घदे से नहीं हो सकी आखिर में कुम्हार के पास पहले से एक आलसी घदा था जिसकी भेट इस घदे से हो गई मुझे बहुत भर पेट खाना पिना अच्छा लगता है और फिर उपर से सोने को मिले तो आहाहाहा क्या कहना बिल्कुल स्वर्ग जैसा स्वर्ग के सुख जैसा हाँ मालिक पिटाई करता है पर इस सुख के आगे ये बिटाई तो कुछ भी नहीं क्यों तुम्हें क्या लगता है वावा वावा दोस्ट तुम्हारा कहना मुझे बिल्कुल सही लगता है अरे यहाना मुझे समझने वाला कोही नहीं है अच्छा हुआ तुम आगे अब हम दो दोस्ट ये सब देखकर दोबी से लाया हुआ गधा अपने किसी भी काम का नहीं है इस बात को कुम्हार समझ गया और फिर जल्द ही वो आलसी गधा लेकर दोबी के पास पहुँच गया और बोला ए गड़ो धोबी ये तुम्हारा गधा तुम वापस ले लो मुझे ऐसा गधा नहीं चाहिए है कुम्हार को असल में क्या कहना था वो दोबी समझ गया और फिर धकदीर का मारा क्या करेगा दोबी बिचारा दोबी ले ऐसा सोच कर उस गधे को फिर से अपने पास ही रख लिया सारांश जीव मात्र की खोट मरने के साथ ही जाती है